हाय फ्रेंड्स, आपका हमारे YouTube channel CISF ASI LDCE MENTORS पर स्वागत है। जैसा आपको पता है, आज तीन टेस्ट ऐड किए गए, percentage, profit and loss and discount. तो सबसे पहले अगर पढ़ना स्टार्ट करते हैं आप इन चैप्टर को, तो पहले आपको प्रतिशतता पढ़ना होगा, फिर प्रॉफिट एंड लॉस और फिर डिस्काउंट। ये तीनों चैप्टर एक साथ पढ़ने से आपको कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन का जो है फ़ायदा जरूर होने वाला है। तो इन क्वेश्चन को अच्छे तरीके से पढ़ें। सबसे पहले क्या करें, पहले जो इसके पहले वीडियोस दिए गए हैं, जितने भी पार्ट दिए गए हैं, जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं, उन क्वेश्चन को बेहतरीन तरीके से तैयार करें, क्योंकि ये जो क्वेश्चन दिए जा रहे हैं इस परसेंटेज चैप्टर में अभी तीस क्वेश्चन दिया जाएगा, लेकिन इसका लेवल आपका बहुत ही अच्छा खासा रहने वाला है। ये सब सीजीएल और टफ लेवल के एग्जाम के प्रश्न हैं, इस वजह से दिया जा रहा है। आपका पेपर का लेवल पिछला दो बार से अच्छा खासा आ रहा है, तो आप अगर तैयारी अच्छा करके जाएंगे तो वहाँ पे आप डरेंगे नहीं और टाइम मैनेजमेंट हर एक चीज़ आपके हिसाब से अच्छा चलता जाएगा। तो इस वजह से अभी आपको क्या करना है, पहले और सब चीज़ मतलब जो पहले क्वेश्चन दिए गए हैं उनको पढ़ना है, फिर इस टेस्ट को देना है। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी गांव की वर्तमान जनसंख्या, यानी जो प्रेजेंट पॉपुलेशन है किसी विलेज का कितना है, पंद्रह हज़ार दो सौ अस्सी। कह रहा है यदि पुरुषों की संख्या में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि होती है, यानी जो मेंस का पॉपुलेशन है वो इंक्रीज करता है पच्चीस परसेंट से, एंड वुमेन्स का जो पॉपुलेशन है वह इंक्रीज करता है पंद्रह परसेंट से, तो जनसंख्या कितना हो जाता है, अट्ठारह हज़ार चार सौ अट्ठाईस हो जाता है। कह रहा है गांव में पुरुषों और महिलाओं की वर्तमान जनसंख्या के बीच आपको अंतर बताना है। क्या करना है, गांव में पुरुषों और महिलाओं के वर्तमान जनसंख्या के बीच अंतर बताना है। तो इस अंतर को हम कैसे बता सकते हैं, दो तरीके से प्रश्न सॉल्व होगा। सबसे पहले आप क्या कर सकते हैं, मान सकते हैं कि मान लेते हैं जो मेन है कितने हैं, एक्स हैं, तो फीमेल कितना हो जाएगा, पंद्रह हज़ार दो सौ अस्सी और माइनस एक्स। क्या अगर आप आदमियों की संख्या मान लिए एक्स, तो औरतों की संख्या क्या हो जाएगा, पंद्रह हज़ार दो सौ अस्सी माइनस एक्स। अब क्या कर रहा है क्वेश्चन में, आदमियों की संख्या में पच्चीस परसेंट और महिलाओं की संख्या में जब आप पंद्रह परसेंट का वृद्धि करते हैं तो ये कितना हो जाता है, अट्ठारह हज़ार चार सौ अट्ठाईस हो जाता है। तो हम करते हैं इसको वृद्धि, एक्स 25% वृद्धि का अर्थ होता है 125 बटे सौ, तो यहाँ हम लिखते हैं 125 बटे सौ प्लस इसको लिखते हैं पंद्रह हजार दो सौ अस्सी माइनस एक्स। ए फीमेल में कितना हो रहा है 15% यानी एक सौ पंद्रह बटे सौ। और जब ये इंक्रीज हो रहा है उसके बाद कितना हो जा रहा है अट्ठारह हजार चार सौ अट्ठाईस। इस चीज़ को हम लोग बार बार नहीं लिखेंगे, जगह कम है। अब देखिए पाँच से काटते हैं, ए कितना पच्चीस बार और ए हमारा बीस बार। पाँच से इसको काटते हैं तेईस बार और इसको बीस बार। अब क्या हो जाएगा, पच्चीस का यक्स में गुणा हो जाएगा और ये बीस कॉमन ले लेते हैं, यहाँ पे बीस कॉमन हो गया। ये कितना हो जाएगा पच्चीस एक्स, ये कितना हो गया हमारा ट्वेंटी फाइव एक्स और यहाँ पे प्लस पंद्रह हजार दो सौ अस्सी और इसमें गुणा कितने का हो जाएगा इस ट्वेंटी थ्री का और माइनस तेईस यक्स, तेईस का गुणा किसमें होगा एक्स में। इसका वैल्यू जो है कितना है अट्ठारह हजार चार सौ अट्ठाईस, कितना अट्ठारह हजार चार सौ अट्ठाईस। अब देखिए पच्चीस एक्स में से तेईस एक्स घटाएंगे कितना बचेगा दो एक्स प्लस पंद्रह हजार दो सौ अस्सी और गुणे तेईस। इस बीस का गुणा हम यहाँ कर देते हैं अट्ठारह हजार चार सौ अट्ठाईस और गुणे बीस। अब क्या करते हैं दो एक्स बराबर बीस का गुणा इसमें, बीस का गुणा अभी रहने दीजिए, अट्ठारह हजार लिख लेते हैं बस, अट्ठारह हजार चार सौ अट्ठाईस गुणे बीस और ये पंद्रह हजार दो सौ अस्सी गुणे तेईस जब बराबर के इधर लाएंगे आप क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा पंद्रह हजार दो सौ अस्सी और गुणे तेईस। अब क्या कर सकते हैं, इस दो से हम कट सकते हैं, तो दो से इसको काटेंगे दस बार, इसको कट करते हैं दो सते चौदह, दो छक्का बारह, दो चौका आठ और जीरो। अब दस का गुणा इसमें कर देंगे तो x का वैल्यू क्या आ जाएगा अट्ठारह चार दो आठ और जीरो बढ़ जाएगा, माइनस तेईस का गुणा सात हजार छः सौ चालीस में हमें करना है, तो करते हैं तेईस जीरो जीरो, तेईस चौका बानवे को दो, नौ बचा हुआ है, तेईस छक्का एक सौ अड़तीस और नौ एक सौ सैंतालीस को सात, चौदह बचा हुआ है, तेईस सते एक सौ इकसठ और चौदह एक सौ पचहत्तर, एक्स क्या है हमारे, पुरुष हैं, तो यहाँ से हमें पुरुषों की संख्या पता चल जाएगी। जीरो में से जीरो जाएगा जीरो, आठ में से दो जाएगा छः, बारह में से सात जाएगा पाँच, यहाँ पे तीन बचा तो यहाँ से हम ले लेंगे तेरह में से फिर पाँच गया आठ, यानी हमारा जो पुरुषों का संख्या कितना आ गया आठ हज़ार पाँच सौ साठ। पुरुषों का संख्या कितना आ गया आठ हज़ार पाँच सौ साठ। महिलाओं का संख्या निकालने के लिए आपको क्या करना है, कुल जनसंख्या में से घटा दीजिए आप। तो यहीं घटाते हैं हम, यहाँ पे घटा लेते हैं। पंद्रह हजार दो सौ अस्सी में से कितना घटाना है हमें, आठ हजार पाँच सौ साठ। जीरो, आठ में से छः गया दो, बारह में से पाँच गया सात, और यहाँ पे चौदह में से आठ जाएगा छः। महिलाओं का जनसंख्या क्या आ गया, फीमेल का क्या आ गया, ये तो मेल हो गए, फीमेल आ गया छः हज़ार सात सौ बीस। और हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है कि इनके जनसंख्या के बीच में अंतर क्या है, क्या इनके जनसंख्या के बीच में अंतर क्या है। तो क्या हो जाएगा अंतर, आठ हज़ार पाँच सौ साठ में से छः हज़ार सात सौ बीस घटा देंगे। जीरो में से जीरो, छः में से दो गया चार, पंद्रह में से सात गया आठ और सात में से छः गया एक, यानी जो अंतर आ जाएगा कितना आ जाएगा अट्ठारह सौ चालीस। कितना का अंतर हो जाएगा महिलाओं और पुरुषों के जनसंख्या में, अट्ठारह सौ चालीस का। तो इस चीज़ का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, लिख भी सकते हैं। स्क्रीनशॉट शायद ना हो ऐप में तो रोक के इसको लिख लीजिए। सबसे पहले एक बार मैं और बता देता हूँ क्या किया गया है। यहाँ से सबसे पहले पुरुषों की जनसंख्या मान लिया हमने x, क्या x, तो महिलाओं का क्या हो जाएगा, कुल जनसंख्या में से x घटा दीजिए। क्या करिए, कुल जनसंख्या में से x घटा दीजिए। अब कह रहा है पुरुषों की संख्या में 25% की वृद्धि, तो यहाँ पे हमने क्या किया, x गुणे एक सौ पच्चीस बटे सौ। फिर कह रहा है महिलाओं की संख्या में 15% की वृद्धि, तो हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे 15% की वृद्धि किया महिलाओं की जनसंख्या में। जब आप पुरुषों की जनसंख्या में 25%, महिलाओं में 15% का वृद्धि करेंगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठारह हज़ार चार सौ अट्ठाईस हो जाएगा। इसके बाद हम लोगों ने इसको सॉल्व किया तो हमें पता चल गया पुरुषों की जनसंख्या कितना, 8560। अब महिलाओं का जनसंख्या पता करने के लिए हम लोगों ने क्या किया, कुल जनसंख्या में से पुरुषों की जनसंख्या को घटा दिए, 6720 आ गया। अब इन दोनों का अंतर हमसे पूछा जा रहा था, तो इन दोनों का अंतर कितना हो जाएगा, 1840।
और दूसरा जो तरीका मैं बता रहा था वो एलिगेशन से लगेगा। कैसे? मिश्रण से। सबसे पहले क्या करेंगे, 18,428 में से 15,280 घटा लेंगे। क्या करेंगे, 18,428 में से 15,280 घटाएंगे। फिर हम क्या करेंगे, परसेंटेज वृद्धि निकालेंगे। जितना घटाने पे आएगा वृद्धि, मतलब जितना वृद्धि हो रहा है बटे प्रारंभिक मान, ठीक है, प्रारंभिक इनिशियल वैल्यू गुणे हंड्रेड, ये इंक्रीज बटे इनिशियल वैल्यू इंटू हंड्रेड। इसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे रखेंगे 25, यहाँ पे 15, और ये जो परसेंटेज आएगा इसको रखेंगे बीच में, जितना परसेंट एवरेज वृद्धि हुआ है। फिर 25 में से इसको घटा के यहाँ लिखेंगे, इसमें से 15 को घटा के यहाँ लिखेंगे, फिर जो रेशियो आएगा उससे हम निकाल लेंगे महिला और पुरुष। अगला क्वेश्चन करे, चमनलाल, अरशद और जगजीत सिंह ने कोई चुनाव लड़ा था। मतदान के सभी वोट वैध थे यानी वैलिड थे। अरशद को कुल वोटों के 35% वोट मिले थे। चमनलाल को प्रत्येक 35 वोट में से 14 वोट मिले थे। विजेता को सबसे कम वोट पाने वाले व्यक्ति की तुलना में 4950 वोट अधिक मिले थे। मतदान हुए सभी वोटों की कुल संख्या ज्ञात करें। इंग्लिश देख लिया जाए। Chamanlal, Arshad and Jagjit Singh contested any election, यानी इलेक्शन में कितने व्यक्ति हैं, तीन पर्सन है और कोई भी हमारा वोट इनवैलिड नहीं है। All votes polled were valid. Arshad got 35% of the total votes. तो देखिए यहाँ पे कौन-कौन से व्यक्ति हैं, पहले व्यक्ति देख लीजिए, अरस-, चमनलाल, अरशद, जगजीत। अरशद गाट 35%, तो कुल वोट हमारा कितना होता है 100%, इसमें से अरशद को मिल गया 35%। अब क्या कर रहा है, Chamanlal got 40 votes out of every 35 votes, यानी हर 35 में से 14 वोट चमनलाल को मिलता है। तो इसको क्या करिए, प्रतिशत में बदल दीजिए। कैसे बदलेंगे, 14 वोट मिल रहा है कितने में से, 35 में से, और गुणे 100 कर देंगे। इससे हमें पता चल जाएगा कि चमनलाल को कितना प्रतिशत वोट मिल रहा है। कट करते हैं, 7 से 2 बार, 7 से 5 बार, 5 से कट करेंगे इसको 20 बार, 20 और 2 का गुणा करेंगे आ जाएगा 40, यानी 40% वोट किसको मिला, चमनलाल को।
सौ प्रतिशत में से चालीस प्रतिशत मिला चमनलाल को, अरशद को मिला पैंतीस प्रतिशत, यानी जो तीसरा व्यक्ति बचा हुआ है उसको बाकी बचे हुए वोट मिले, तो कितना बचता है? चालीस और पैंतीस पचहत्तर, यानी सौ में से पचहत्तर घटा देंगे तो पच्चीस प्रतिशत मिला है किसको? जगजीत सिंह को। अब क्या कह रहा है क्वेश्चन में, आगे कंडीशन दिया हुआ है, the winner got four nine five zero more votes than the person who got the fewest vote, यानी कि जो सबसे ज़्यादा पाया है और जो सबसे कम पाया है उनके वोट का जो अंतर है चार हज़ार नौ सौ पचास है। तो अब आपको क्या देखना है कि प्रतिशत में उनका अंतर कितना है। तो सबसे ज़्यादा कौन पाया? चमनलाल। सबसे कौन पाया, कम पाया कौन? जगजीत। इनका परसेंटेज में कितना डिफरेंस है? फिफ्टीन परसेंट। फिफ्टीन परसेंट का वैल्यू दिया हुआ है कितना? चार हज़ार नौ सौ पचास। फिफ्टीन परसेंट का वैल्यू क्या है? चार हज़ार नौ सौ पचास। एक परसेंट का वैल्यू निकालेंगे, पंद्रह से कट करेंगे, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, जीरो। एक परसेंट का वैल्यू क्या आ गया? तीन सौ तीस। हमसे पूछ क्या रहा है? Find the total number of all the votes polled, यानी जितना मतदान हुआ है आप पूरा बताइए कितना हुआ है। तो देखिए एक परसेंट का तीन सौ तीस हो गया, तो सौ परसेंट का दोनों तरफ सौ का गुणा कर देंगे, इधर भी सौ का गुणा कर देते हैं, हमारा आंसर क्या आ जाएगा? तैंतीस हजार। कितना हो जाएगा? तैंतीस हजार। तो देखिए इसने जितना भी बात कहा ये आपका चार लाइन में हो गया, लेकिन एक कब समझ में आएगा? जब आपको बेसिक चीज आएगा तब जाके आप ए सी जी एल का दो हज़ार बीस इक्कीस के प्रश्न हैं, तब जाके आप ऐसे भी प्रश्नों को कर ले जाएंगे, लेकिन जब आप बेसिक चीज पढ़ेंगे तब, ठीक है। तो हमारा पहला ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है यदि किसी संख्या में पहले पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि होती है, यानी कोई नंबर पहले फिफ्टीन परसेंट इंक्रीज करता है, फिर पंद्रह प्रतिशत की कमी होती है, फिर पंद्रह प्रतिशत डिक्रीज करता है, तो इसका परिणाम, तब उसका रिजल्ट क्या होता है? सात सौ बयासी। अब कह रहा है यदि उसी संख्या में पहले पच्चीस प्रतिशत की कमी हो, फिर पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि हो और फिर से बीस प्रतिशत की कमी हो, तो परिणामी संख्या ज्ञात करें। If a number is first increased by fifteen percent and then decreased by fifteen percent, the Result will be 782. If the same number is first decreased by 25%, then increased by 25% and again decreased by 20%, then find the resulting number. तो क्या करेंगे हम? हम क्या करेंगे, मान लेते हैं हमारा जो नंबर है क्या है, x है। क्या है, x है। X को क्या करते हैं, 15% इंक्रीज्ड और 15% डिक्रीज। 15% इंक्रीज यानी 115 बटे सौ, तेईस बटे बीस लिख सकते हैं। 15% डिक्रीज करेंगे पचासी बटे सौ, सत्रह बटे बीस लिख सकते हैं। इसका वैल्यू कितना आ जाएगा हमारा, 782 दिया हुआ है कि अब ये संख्या 782 हो गया। हमने संख्या क्या माना है, x। लेकिन जब x में पहले आप 15% इंक्रीज करते हैं और 15% डिक्रीज करते हैं तो कितना हो जाता है, 782 हो जाता है। सॉल्व करते हैं, 23 से कट करते हैं, तेईस तिया उनहत्तर, तेईस चौके बानवे, सत्रह दूनी चौंतीस। X is equal to क्या हो जाएगा, दो, बीस का इधर भाग है, इधर भाग है तो क्या होगा, इधर जाके गुणा हो जाएगा। और हमारा x का जो वैल्यू आ जाएगा कितना आ जाएगा, 800। कितना वैल्यू आ गया, x का वैल्यू आ गया 800। अब क्या कंडीशन दिया है, if the same number is first decrease by 25%, यानी 800 को आप क्या करिए, पहले 25% डिक्रीज यानी पचहत्तर बटे सौ को क्या लिख सकते हैं, तीन बटे चार। पचहत्तर बटे सौ को क्या लिखेंगे, कोई नंबर 25% डिक्रीज होगा तो उसको लिखेंगे पचहत्तर बटे सौ, पचहत्तर बटे सौ को क्या लिखेंगे, तीन बटे चार। Then increased by 25% यानी एक सौ पच्चीस बटे सौ, तो उसको क्या लिख सकते हैं हम, पाँच बटे चार। फिर डिक्रीज्ड बाय 20% यानी अस्सी बटे सौ को क्या लिखेंगे, चार बटे पाँच। अब कट करते हैं, चार चौके सोलह पचे अस्सी, तीनों से एक ही बार काटेंगे ये हो जाएगा दस। अब पाँच चौके बीस तिया साठ और साठ का गुणा दस में होगा, हमारा आंसर क्या आ जाएगा, 600। यानी अब जो हमें रिजल्टिंग नंबर प्राप्त होगा 600 प्राप्त होगा। ऑप्शन हो जाएगा हमारा दूसरा। तो देख लीजिए, सबसे पहले हमने क्या किया, हमने एक नंबर मान लिया। हम लोगों ने क्या किया, सबसे पहले एक नंबर मान लिया। उसमें जैसे क्वेश्चन में कह रहा था 15% इंक्रीज 15% डिक्रीज, हमें पता चल गया एक्स का वैल्यू, ठीक है, एक्स का वैल्यू आ गया 800। अब जैसे जैसे कह रहा था वैसे हम लोगों ने कर दिया, 600 आ गया। अगला क्वेश्चन, किसी परीक्षा में विद्यालय X से निश्चित संख्या में छात्र उपस्थित हुए और 20% छात्र अनुत्तीर्ण हो गए। उसी परीक्षा में विद्यालय X की तुलना में विद्यालय Y से 130% अधिक छात्र उपस्थित हुए, यानी X में जितने उपस्थित हुए थे उससे 130% अधिक उपस्थित हुए हैं। अब क्या कह रहा है, यदि दोनों विद्यालयों से उपस्थित हुए कुल छात्रों में से 90% छात्र उत्तीर्ण हुए तो विद्यालय Y के अनुत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत ज्ञात करें। इंग्लिश में देखते हैं इसको। A certain number of students appeared in an examination from school X and 20% of the students failed. In the same exam, 130% more students appeared from school Y than from class X. If 90% of the total students appeared from both the school passed, then find the percentage of failed students of class Y. यहाँ पे कहानी यही कह रहा है कि दो क्लास हैं, X और Y। क्या है? दो क्लास है, X और Y। हम मान लेते हैं X में जो स्टूडेंट है कितने, टोटल स्टूडेंट हैं 100। अब कह रहा है इसमें से फेल कितने हो गए 20, पास कितने हुए 80, ये पास। और Y में कह रहा है कि इससे कितना परसेंट अधिक है, इससे 130% अधिक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है 130% more students appeared from school Y, यानी यहाँ कितने स्टूडेंट हो जाएंगे 230। 130% अधिक का मतलब 230। अब क्या कह रहा है, if 90% of the total students passed X और Y, यानी जो ए X और Y है यहाँ से 90% पास हुए हैं। पास कितने हुए 90%, तो 100 और 230 कितना हो जाएगा 330। 330 का क्या करेंगे हम 90% निकालेंगे, यानी 90% नब्बे बटे सौ को क्या लिख सकते हैं, नौ बटे दस लिख सकते हैं। जीरो से जीरो कट जाएगा, 33 का गुणा 9 में करेंगे, नौ त्रिक सत्ताईस को सात, दो बचा, नौ त्रिक सत्ताईस दो उनतीस। यानी कि जो हमारे कुल स्टूडेंट पास हैं, कितने पास हैं दोनों स्कूल को मिला के दो सौ संतानवे। फेल्ड कितने हैं 330 में से दो सौ संतानवे घटा देते हैं तो कितना आ जाएगा 33। फेल्ड स्टूडेंट कितने हो जाएंगे 33। अच्छा, कुल स्टूडेंट जो फेल हैं दोनों विद्यालय का मिला के, किसका, दोनों विद्यालय का मिला के कितना है, 33, और सिर्फ एक विद्यालय से कितना है, 20। तो 33 में से 20 घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, 13 विद्यार्थी यहाँ से फेल हैं। हमें ये पता चल जाएगा 13 विद्यार्थी फेल हैं। तो पास कितने हैं, 217। अब हमसे क्या पूछ रहा है, then find the percentage of failed students of class Y. तो हम पता कर लेते हैं कितना परसेंट है, 13 फेल्ड स्टूडेंट कितने हैं, 13, और क्लास वाई में कुल छात्र कितने हैं, 230 और गुणे 100, जीरो से जीरो कट जाएगा, ये कितना हो जाएगा 130 बटे तेईस। पढ़ते हैं काटते हैं, तेईस पचे एक सौ पंद्रह, पंद्रह बच गया, एक सौ पचास हो जाएगा, दशमलव लगा देंगे तो तेईस छक्का एक सौ अड़तीस, एक सौ अड़तीस बारह बच गया, फिर तेईस पचे एक सौ पंद्रह, हमारा आंसर क्या आ जाएगा 5.65%। क्या आ जाएगा हमारा आंसर 5.65%। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन कैसे भी घुमाए आप उसी हिसाब से करते जाएंगे। सबसे पहले हम लोग क्या किए, हमने मान लिया कि क्लास एक्स में 100 विद्यार्थी हैं, तो यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ था कि 80% पास होते हैं, तो 80% पास हुए, इसका मतलब 20% फेल हो गए। फिर कह रहा है क्लास वाई में क्लास एक्स की तुलना में 130% अधिक हैं, यानी कितने छात्र हैं, 230 छात्र हैं। अब क्या कह रहा है, अगर हम क्लास एक्स और वाई के कुल छात्रों को मिला दें, क्या करें, क्लास एक्स और वाई के कुल छात्रों को मिला दें तो इसका 90% पास होता है। तो हमने क्या किया था, 330 का 90% निकाला था, तो आ गया था कितना, दो सौ संतानवे। कितना आ गया था, दो सौ संतानवे। अब ये तो पास हुए, तो फेल हम पता कर सकते हैं, यहीं से फेल भी हम पता कर सकते थे। देखिए 330 का अगर एक बटे दस निकाल लेते, 90% पास हैं तो 10% फेल हैं, तो 330 का दस बटे सौ, तो यहाँ एक कट जाता, कितना आ जाता, 33 आ जाता, ये भी कर सकते थे। अब ये आ गया, देखिए 20 अगर क्लास एक्स में फेल हैं तो दूसरे क्लास में फेल कितने हो जाएंगे, 13, पास कितने हो जाएंगे, 217। अब इस 13 को हम क्या करेंगे, 230 की तुलना में परसेंटेज निकाल लेंगे, वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो कितना आ जाएगा, 5.65%। कितना हो जाएगा, 5.65%।
अगला क्वेश्चन, किसी खेल कूद के सामान वाली दुकान में लाल, हरे और सफ़ेद तीन रंगों के टेनिस गेंद मौजूद हैं। सफ़ेद गेंदों की संख्या लाल गेंदों की संख्या से 60% अधिक है और हरे गेंदों की संख्या सफ़ेद गेंदों की संख्या से 12.5% कम है। यदि गेंदों की कुल संख्या 120 है तो हरी गेंदें कितनी हैं? Tennis balls of three colours red, green and white are available in a sporting goods shop. The number of white balls is 60% more than the number of red balls and the number of green balls is 12.5% less than the number of white balls. If the total number of balls is 120, so how much are the green balls? तो यहाँ पे जो जो कलर का बॉल है उसको पहले कलर का लिख लेते हैं। कौन कौन सा कलर है? Red, green, white, red, green, white. अब कंडीशन क्या दिया है यहाँ पे? The number of white balls is 60% more than the number of red balls. तो क्या क्वेश्चन में आपको रेड बॉल्स पता है? नहीं पता है। तो आप क्या करेंगे, रेड बॉल्स मान लेंगे। हम मान लेते हैं सौ एक्स। क्या मान लिए? सौ एक्स। अब कह रहा है व्हाइट बॉल जो है इससे 60% अधिक है, तो 60% अधिक है तो कितना हो जाएगा, 160 एक्स हो जाएगा। अब फिर क्या दूसरा कंडीशन कह रहा है, ग्रीन बॉल्स 12.5% कम है, यानी किसका, व्हाइट बॉल्स का, यानी 12.5% लेस का अर्थ हो गया इसका 87.5%। तो इसका निकालते हैं 160 एक्स, या ये भी कह सकते हैं 12.5 कम है, 87% का मान होता है सात बटे आठ। क्या होता है? सात बटे आठ। देखिए कैसे, जैसे सतासी दशमलव पाँच बटे सौ रहेगा तो जब आप इसको कट करेंगे तो 12.5 से ये 7 बार कट जाएगा और ये 8 बार कट जाएगा। ठीक है, तो यानी इसका सात बटे आठ हम कर लेते हैं, गुणे सात बटे आठ, आठ से कट करेंगे बीस एक्स, बीस एक्स का सात में गुणा करेंगे ये आ जाएगा एक सौ चालीस एक्स।
अब देखिए क्या कह रहा है, if the total number of balls is 120, total ball कितना है हमारा 120 है, तो इसको काट के अनुपात को छोटा कर लेते हैं। रेड ग्रीन वाइट का अनुपात छोटा करते हैं, 20 से 5 बार, 20 से 7 बार, 20 से 8 बार, आठ यक्स सात यक्स पाँच यक्स, यानी पाँच यक्स प्लस सात यक्स प्लस आठ यक्स बराबर कितना है 120। तो पाँच सात बारह आठ बीस, एक्स बराबर 120। 20 से कट करेंगे इसको 6 बार, x का वैल्यू क्या आ जाएगा हमारा 6। अब हमसे क्या पूछ रहा है, ग्रीन बाल बताइए, तो ग्रीन बाल कितना है सात यक्स है ग्रीन बाल, ग्रीन बाल कितना है सात यक्स, तो सात यक्स का वैल्यू निकाल देते हैं, छः गुणे सात यानी कि 42, क्या हो जाएगा हमारा 42। बाल हमारे कितने हो जाएंगे ग्रीन बाल 42। तो क्वेश्चन को एक बार फिर से देखते हैं। सबसे पहले हमने क्या किया, क्वेश्चन देखेंगे तो रेड ग्रीन और वाइट के बारे में दिया है। कह रहा है कि वाइट बाल ये जो है, ये जो वाइट बाल है हमारा रेड बाल की तुलना में 60% अधिक है। हमें रेड बाल पता नहीं था तो हमने 100 एक्स मान लिया, 60% इसको बढ़ा के कर दिया। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा था, जो ग्रीन बाल है वाइट बाल के कंपैरिजन में तुलना में 12.5% कम है। तो 12.5% जब कम रहे तो उसका मतलब होता है 87.5%, और 87.5% को क्या लिखा जा सकता है सात बटे आठ। हमने क्या किया, एक सौ साठ एक्स का सात बटे आठ निकाला तो कितना आ गया एक सौ चालीस एक्स। अनुपात छोटा करने के लिए 20 से कट कर दिए तो पाँच एक्स सात एक्स आठ एक्स। अब कह रहा है जो टोटल बाल है कितना है 120, तो बीस एक्स बराबर एक सौ बीस आ गया, एक्स बराबर छः आ गया। हमें सात एक्स का मान बताना था, हमारा आंसर आ गया 42। अगला क्वेश्चन, राजेश अपनी आय का 85% खर्च करता है। यदि उसके व्यय में x प्रतिशत की वृद्धि होती है, बचत में 60% की वृद्धि होती है और आय में 26% की वृद्धि होती है, तो x का मान ज्ञात करें। Rajesh spends 85% of his income. If his expenditure is increased by X percent, saving is increased by 60% and income is increased by 26%, then find the value of x. <clears throat> तो क्या आपको यहाँ पे कहीं राजेश का इनकम दिया हुआ है क्या? सबसे पहले ये सोचिए, यहाँ पे जो भी बातें कही गई हैं परसेंटेज में कही गई हैं, कहीं पे इनकम नहीं दिया है। तो हम क्या करेंगे, <clears throat> मान लेंगे, क्या करेंगे, मान लेंगे राजेश का, यहाँ पे राजेश का इनकम मान लेंगे कितना, 100। ये क्या हो गया इनकम। अब 85% स्पेंड करता है, स्पेंड 85%, और बचत कितना करता है, बी लिख देते हैं 15%। अब क्या कह रहा है, if his expenditure, यानी ये जो खर्च है इसको ई से लिखते हैं, if his expenditure is increased by X percent, तो एक्स का वैल्यू पता नहीं है, saving is increased by 60%, तो 15 को हम 60% बढ़ाते हैं, 15 गुणे एक सौ साठ बटे सौ, क्या एक सौ साठ बटे सौ, उसको क्या लिख सकते हो आप, एट बाई फाइव, फाइव से कट करेंगे तीन अठे चौबीस, यानी ये पहले 15 था अब हो गया 24, ठीक है। और क्या कह रहा है, income is increased by 26%, यानी ये जो पहले इनकम 100 था अब ये इनकम कितना हो गया, 26% बढ़ गया, तो 126। अच्छा देखिए, इनकम 126 हो गया, सेविंग 24 हो गया। अगर आपको इनकम में से सेविंग घटा दीजिए तो आपको खर्च पता चल जाएगा, एक्सपेंडिचर। 126 में से 24 घटाएंगे कितना आ जाएगा, 102। यानी अब जो है एक्सपेंडिचर कितना है, 102 है। पहले एक्सपेंडिचर कितना था, 85। अब आपको यही परसेंटेज में बताना है कि कितना प्रतिशत इंक्रीज हुआ एक्सपेंडिचर, क्या जो एक्सपेंडिचर है वो कितना प्रतिशत इंक्रीज हुआ। तो क्या करेंगे हम, सत एक सौ दो में से 85 घटाएंगे 17, उसके बाद नीचे क्या लिखेंगे 85। क्यों? क्योंकि पहले जो हमारा एक्सपेंडिचर था 85 था, और गुणे 100 कर देंगे। 17 से कट करेंगे 5 बार, 5 से कट करेंगे 20, हमारा आंसर क्या हो जाएगा तीसरा। फिर एक बार देखिए क्वेश्चन, राजेश एक व्यक्ति है, उसका इनकम आपको पता नहीं है, 100 रुपये कमाता है, 15 रुपये बचाता है, 85 रुपये खर्च करता है।
ठीक है, अब क्या कह रहा है, उसका इनकम 26% बढ़ गया, यानी अब उसका इनकम कितना हो गया 126। बचत 60% बढ़ाया, यानी बचत कितना हो गया 15 से 24 हो गया। 15 को जब हम लोग 60% बढ़ाए बचत हो गया 24। तो अगर आपको किसी व्यक्ति का तनख्वाह पता हो और ये पता हो कितना वो हर महीने बचाता है, तो आप बता सकते हैं कि हर महीने वो कितना खर्च किया। पहले खर्च 85 था, अब खर्च 102 हो गया। तो इसी को हमें प्रतिशत में बताना है कि कितना प्रतिशत उसका खर्च बढ़ गया। तो पंद्रह, सत्रह आ जाएगा, सत्रह और बटे पचासी गुणे सौ, हमारा आंसर क्या आ जाएगा 20%। अगला क्वेश्चन, ए का भार बी के भार से 20% अधिक है, जिसका भार सी के भार से 30% अधिक है। ए का भार सी के भार से कितने प्रतिशत अधिक है? The weight of A is 20% more than that of B, whose weight is 30% more than that of C. By what percent the weight of A is more than that of C? तो देखिए क्या कह रहा है, ए का भार बी के भार से 20% अधिक है, जिसका भार सी के भार से 30% अधिक है, यानी इस बी का भार जो है सी के भार से 30% अधिक है, यानी अगर ये 100 है तो यह कितना है 130। हमें स्टार्टिंग कहाँ से करना है, दूसरा कंडीशन से। अब पहला कंडीशन क्या है, ए का भार बी के भार से 20% अधिक है, तो ए का भार निकाल लेते हैं, 20% अधिक करेंगे तो 130 का कितना आ जाएगा 156 आना चाहिए, छः बटे पाँच, पाँच से कट करेंगे इसको, पाँच दूनी दस, छब्बीस छक्का आ जाएगा हमारा 156। छह छत्तीस छः तीन छः दूनी बारह तीन पंद्रह, हाँ 156। अब हमसे क्या पूछ रहा है यहाँ पे, ए का भार सी के भार से कितने प्रतिशत अधिक है। तो डायरेक्ट आपको यहाँ पे दिख रहा है सी का भार 100 है तो ए का भार 156 है। कितना ज़्यादा है, 56 ज़्यादा है। कितने से ज़्यादा है, 100 से ज़्यादा है, गुणे 100 कर दीजिए, हमारा आंसर आ जाएगा 56%। क्या 56%। दूसरा ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, तीन व्यक्ति ए, बी और सी अपने मासिक वेतन का क्रमशः 10%, 7% और 9% भाग एक धर्मार्थ ट्रस्ट को दान करते हैं। ए बी सी कितना दान करते हैं? 10, 7 और 9। ए और बी का मासिक वेतन बराबर है और ए और बी के दान के बीच जो अंतर है 900 रुपये है। यदि सी की तुलना में ए और बी द्वारा दिया गया कुल दान 600 रुपये अधिक है तो सी का मासिक वेतन रुपए में ज्ञात करें। ठीक है। Three persons A B and C donate 10%, 7% and 9% of their monthly salary respectively to a charitable trust. The monthly salary of A and B is equal and the difference between the donations of A and B is 900. If the total donation made by A and B is 600 more than that of C, then find the monthly salary of C in rupees. तो देखिए कौन कौन है यहाँ पे, तीन व्यक्ति हैं, ए बी सी। यहाँ पे एक जगह दिया है कि मंथली सैलरी बराबर है ए और बी का, तो ए और बी का मान लेते हैं सौ एक्स, इसका भी सौ एक्स मान लेते हैं, सी का भी पता नहीं है। अब कह रहा है कि ए और बी का जो डोनेशन है ये कितना डोनेट करता है, ए दस परसेंट करता है यानी दस एक्स, ए सात परसेंट करता है यानी सात एक्स। इसका जो डिफरेंस है कितना है, नौ सौ रुपये का है, यानी दस एक्स में से सात एक्स घटाएंगे कितना आ जाएगा, नौ सौ। तीन एक्स का वैल्यू क्या आ गया, नौ सौ, एक्स का वैल्यू क्या आ गया, तीन सौ। अब देखिए, अब इन्होंने कितना डोनेट किया ये चीज आप देखिए, दोनों ने मिला के और ए और बी का कुल डोनेशन कितना है, ए और बी का दस एक्स ए किया, सात एक्स ए किया, यानी दस और सात सत्रह एक्स, सत्रह एक्स। तो ए और बी का डोनेशन कितना आ जाएगा, सत्रह तिया इक्यावन सौ। ए और बी का हम डोनेशन क्यों निकाल रहे हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे कह रहा है ए और बी का जो डोनेशन है 600 अधिक है सी की तुलना में, 600 more than in comparison of C.
तो यानी ए जो ए प्लस बी का डोनेशन है छः परसेंट अधिक है किसकी तुलना में, सी की तुलना में। तो अगर हम इसमें से 600 घटा दें तो हमें सी का पता चल जाएगा। तो इक्यावन सौ में से 600 घटाएंगे तो हमारा आ जाएगा कितना, पैंतालीस सौ। यानी सी जो डोनेशन देता है कितना देता है, पैंतालीस सौ देता है। और परसेंटेज में कितना है इसका डोनेशन, नाइन परसेंट। यानी ये जो पैंतालीस सौ है इसके सैलरी के नौ प्रतिशत के बराबर है। क्या, इसके सैलरी के नौ प्रतिशत के बराबर है। तो एक प्रतिशत का वैल्यू क्या आ जाएगा, सी का एक प्रतिशत पैंतालीस सौ को नौ से कट करेंगे पाँच सौ आ जाएगा। तो पूरा तनख्वाह कितना हो जाएगा सी का, सौ का गुणा कर देंगे, सौ परसेंट का मान कितना आ जाएगा, पचास हजार। कितना हो जाएगा, पचास हजार। सी का सैलरी कितना हो गया, पचास हजार। तो इस तरह से इसको किए। तो जो जो जानकारी उपलब्ध था यहाँ पे फिर एक बार देख लीजिए। हमें ए और बी का सैलरी पता नहीं था, सौ एक्स सौ एक्स हमने मान लिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कह रहा है कि ए और बी का सैलरी बराबर है, इस वजह से हमने दोनों का सौ एक्स लिया, अपनी मर्जी से हम लोग नहीं लिए हैं। यहाँ पे कह रहा है कि दोनों का सैलरी जो है बराबर है। उसके बाद दस एक्स और सात एक्स इनका डोनेशन है। अब कह रहा है इसके बीच में जो डिफरेंस है नौ सौ का है, तो तीन एक्स का वैल्यू आ गया नौ सौ, एक्स का वैल्यू आ गया तीन सौ। अब कह रहा है जो सी का डोने, तो दोनों का डोनेशन कितना हो जाएगा सत्रह एक्स। अब कह रहा है जो इन दोनों का डोनेशन है इनकी तुलना में सी का डोनेशन कितना कम है, छः सौ कम है। तो सी का डोनेशन कितना आ गया पैंतालीस सौ, और परसेंटेज में कितना है नौ परसेंट, एक परसेंट का वैल्यू आ गया पाँच सौ, सौ परसेंट का वैल्यू आ गया पचास हजार। अगला क्वेश्चन कह रहा है एक ग्राम के सोने के सिक्के के मूल्य में सोमवार को इसके प्रारंभिक मूल्य पर दस प्रतिशत की कमी होती है, यानी मंडे को टेन परसेंट डिक्रीज हुआ, मंगलवार को बीस प्रतिशत की वृद्धि होती है और बुधवार को फिर से आठ प्रतिशत की वृद्धि होती है, गुरुवार को इसमें फिर से पाँच प्रतिशत की वृद्धि होती है। यदि गुरुवार को अंतिम मूल्य यानी लास्ट वैल्यू जो है कितना है पाँच हजार पाँच सौ ग्यारह रुपये चौबीस पैसे, तो सोमवार को एक ग्राम के सोने के सिक्के का प्रारंभिक मूल्य रुपए में कितना था।
The value of a 1 gram gold coin decreases by 10% on its initial value on Monday, increases by 20% on Tuesday and again by 8% on Wednesday. On Thursday it again increases by 5%. If the closing price on Thursday was five hundred, five thousand five hundred eleven point two four, then what was the initial cost in rupees of 1 gram gold coin on Monday? तो इसमें सबसे पहले क्या करना है, हम क्या करेंगे, मान लेंगे कि ये एक्स था, क्या था, एक्स था। सोमवार का जो इसका प्रारंभिक था एक्स था। अब क्या हुआ, सबसे पहले देखिए 10% डिक्रीज, यानी नब्बे बटे सौ को क्या लिख सकते हैं, नौ बटे दस। फिर क्या कर सकते हैं, 20% बढ़ गया ट्यूसडे को, एक सौ बीस बटे सौ को क्या लिख सकते हैं, छः बटे पाँच। फिर किसका गुणा होगा, 8% इंक्रीज हो गया, यानी एक सौ आठ बटे सौ को क्या लिख सकते हैं, सत्ताईस बटे पच्चीस। फिर क्या हुआ, 5% इंक्रीज, यानी एक सौ पाँच बटे सौ को इक्कीस बटे बीस। पूरा इस वजह से नहीं लिखा जाता है, आपका समय वेस्ट होगा, फिर आप काटेंगे फिर लिखेंगे, उससे अच्छा आप डायरेक्ट लिखने की प्रैक्टिस करें। इसका वैल्यू कितना है, तो हम नीचे 100 कर देते हैं। कैसे, 5 5 ग्यारह चौबीस और दशमलव हटा के नीचे 100 कर दिए। क्यों, क्योंकि इधर से कट जाएगा, ए दो जीरो से ए दो जीरो कट गया। अब देखिए और किसी से कटेगा क्या, नहीं कट रहा है कोई बात नहीं, इस ए काटते हैं, 9 से काटते हैं, 9 से काटते हैं, नौ छः चौवन, एक बचा, नौ एक कम नौ, दो बचा, नौ दूनी अट्ठारह, तीन बचा, नौ त्रिक सत्ताईस, छः पाँच बचा, नौ छः चौवन। अब किससे काटा जाए, छः से काटते हैं, छः कम छः जीरो, छः दूनी बारह, जीरो, छः छिया छत्तीस। फिर नौ से काटते हैं, नौ त्रिक सत्ताईस, यहाँ लिखते हैं इसको, नौ एक कम नौ, एक बचा, नौ एक कम नौ, तीन बचा, नौ त्रिक सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, ग्यारह सौ चौंतीस आ गया। फिर अब यहाँ लिख लेते हैं थोड़ा, ठीक है, x गुणे तीन गुणे इक्कीस और बटे पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस गुणे दो ढाई सौ, इसका वैल्यू किसके बराबर है, ग्यारह सौ चौंतीस के। अब यहाँ फिर काट लेते हैं, वहां पे ज्यादा हो रहा था, अब कटेगा अभी ये तीन से फिर कट करेंगे, तीन त्रिक के नौ, दो बचा हुआ है, तीन सते इक्कीस, तीन वठे चौबीस, फिर काटेंगे सात से तीन बार, सात पचे पैंतीस, सात चौक अट्ठाईस, फिर तीन से कट करेंगे अट्ठारह। X बराबर हमारा क्या आ जाएगा, दो सौ पचास और गुणे अट्ठारह, अट्ठारह से जीरो, अट्ठारह पचे नब्बे को जीरो, नौ बचा, अट्ठारह दूनी छत्तीस और नौ पैंतालीस। तो इसका आ गया भाई प्रारंभिक वैल्यू, क्या आ गया, प्रारंभिक वैल्यू पैंतालीस सौ। हमारा आंसर हो जाएगा कौन सा, तीसरा ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, ए की आय बी की आय से पैंतालीस प्रतिशत अधिक है और सी की आय ए और बी की आय के योगफल से साठ प्रतिशत कम है। डी की आय सी की आय से बीस प्रतिशत अधिक है। यदि बी और डी की आय के बीच अंतर जो है तेरह हजार दो सौ रुपये है तो सी की आय रुपए में ज्ञात करें। जैसे कहते जाएगा वैसे हम करेंगे। A's income is 45% more than B's income and C's income is 60% less than the sum of A's and B's income. D's income is 20% more than C's income. If the difference between the income of B and D is 13,200, then find the income of C in rupees. First, यहाँ पे कोई भी नंबर नहीं दिया है, ओनली परसेंटेज दिया है, तो हम मान लेंगे ए का इनकम कह रहा है पैंतालीस परसेंट ज़्यादा है, तो ए लिख लेते हैं बी सी डी, तो बी को मान लेते हैं सौ, तो ए कितना हो जाएगा एक सौ पैंतालीस। अब क्या कह रहा है, सी का इनकम साठ प्रतिशत कम है ए और बी के टोटल इनकम से, तो ए और बी का टोटल इनकम कितना हो जाएगा दो सौ पैंतालीस। साठ प्रतिशत कम का मतलब इस दो सौ पैंतालीस का चालीस प्रतिशत ही है। साठ प्रतिशत कम की बात कर रहा है तो सौ में साठ चला गया, यानी चालीस प्रतिशत। चालीस प्रतिशत को क्या लिखते हैं, दो बटे पाँच, तो इसमें दो बटे पाँच का गुणा कर देंगे। पाँच से कट करेंगे, पाँच चौक बीस, पाँच नौ पैंतालीस, उनचास का दो में गुणा करेंगे, ए आ जाएगा नाइन्टी एट।
सी का इनकम कितना आ गया? 98। अब कह रहा है D income is 20% more than C income. अब अंठानवे को 20% बढ़ा देते हैं, यानी छः बटे पाँच कर देते हैं। छः अठे अड़तालीस को आठ, चार बचा, छः नौ चौवन, चार अट्ठावन और बटे पाँच। अब कह रहा है if the difference between the income of B and D, B और डी में जो है अंतर कितना है 13,200 का, तो कौन ज़्यादा है? डी वाला ज़्यादा है, तो घटाते हैं इसमें से 588, ये सबके साथ एक्स ले लेते हैं, एक्स 588 एक्स बटे पाँच और माइनस सौ एक्स बराबर तेरह हजार दो सौ। पाँच का गुणा यहाँ हो जाएगा तो पाँच सौ अट्ठासी एक्स माइनस पाँच सौ एक्स, गुणा क्यों होगा? क्योंकि पहले एलसीएम होगा तो प-, यहाँ पे इसके नीचे एक होगा तो एक से भाग देंगे, पांच बार जाएगा, पांच का फिर गुणा होगा सौ में। नहीं कई लोग सोचेंगे क्यों गुणा होगा, ये हो जाएगा तेरह हजार दो सौ। अब देखिए यहाँ पे क्या बचा, अट्ठासी एक्स बचा, अट्ठासी एक्स बराबर इस पांच का गुणा यहाँ कर देते हैं, one three two double zero into five, चौवालीस से कट करेंगे, चौवालीस दूनी अट्ठासी, चौवालीस तिया एक सौ बत्तीस, तीन सौ हो गया। दो से कट करेंगे एक सौ पचास, एक सौ पचास गुणे पाँच, एक्स का जो वैल्यू आ जाएगा जीरो, पाँच पचे पच्चीस को पाँच, दो बचा, पाँच एक कम पाँच दो सात। अब हमसे क्या पूछ रहा है, then find the income of C in rupees. तो सी का इनकम कितना है, 98x है। अभी तो हमारा एक्स का वैल्यू आया है, इसमें 98 का गुणा करना बाकी है। 750 में 98 का गुणा करना है, 750 में 98 का गुणा करना है, तो जीरो लिख देंगे। 75 का 8 में गुणा करेंगे 600 हो जाएगा, तो जीरो लिख देंगे, 60 बचा हुआ है। पचहत्तर नवा छः सौ पचहत्तर, छः सौ पचहत्तर में हम 60 जोड़ेंगे 735 हो जाएगा। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, तिहत्तर हजार पाँच सौ। क्या आ जाएगा, तिहत्तर हजार पाँच सौ।
अगला क्वेश्चन कह रहा है ए की आय बी की आय से तीस प्रतिशत कम है। ए की आय जो है बी की आय से तीस प्रतिशत कम है और बी की आय सी की आय से एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत अधिक है। यदि ए की आय बी की आय से अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ रुपये कम है तो सी की आय रुपये में ज्ञात करें। A's income is thirty percent less than B's income and B's income is one thirty seven point five percent more than C's income. If A's income is twenty eight thousand five hundred less than B's income then find C's income in rupees. क्या कह रहा है देखिए, ए की आय बी की आय से तीस प्रतिशत कम है और बी की आय सी की आय से एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत अधिक है। कौन कौन है? ए बी सी। इसको मान लेते हैं सौ, तो ये कितना हो जाएगा? एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच अधिक है तो ये दो सौ सैंतीस दशमलव पाँच हो जाएगा। ए एक्स ए एक्स एक्स साथ में ले लेते हैं। कह रहा है ए की आय बी की आय से तीस प्रतिशत कम है। तीस प्रतिशत कम का मतलब सत्तर प्रतिशत है। ए की आय बी की आय का सत्तर प्रतिशत है, यानी सात बटे दस है। तो दो सौ सैंतीस दशमलव पाँच गुणे सात बटे दस करेंगे, सात बटे दस। अब कह रहा है ए की आय बी की आय से अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ कम है। देखते हैं अभी करते हैं। सात पचे पैंतीस को पाँच, तीन बचा सात सत्ते उनचास, तीन बावन को दो, पाँच बचा सात त्रिक इक्कीस, पाँच छब्बीस को छः, दो बचा सात दूनी चौदह, दो सोलह, और एक स्थान पर दशमलव और बढ़ जाएगा। ये कितना आ जाएगा? एक सौ छाछठ दशमलव दो पाँच एक्स। अब इन दोनों का अंतर निकालते हैं। दो सौ सैंतीस दशमलव पाँच में से एक सौ छाछठ दशमलव दो पाँच, तो ये आ जाएगा दशमलव दो पाँच, और क्या आ जाएगा? सात में से छः गया एक आ जाएगा, तेरह में से छः गया सात, यानी इकहत्तर दशमलव दो पाँच एक्स का वैल्यू जो है कितना है? अट्ठाईस हजार पाँच सौ। अब क्या करेंगे, इस दशमलव को हटाने के लिए इधर दो जीरो बढ़ा देंगे तो ये दशमलव हट जाएगा। अब सात हजार एक सौ पच्चीस से काटेंगे तो ये कितना बार कटेगा? आ, चार बार कट जाएगा। सात चौक अट्ठाईस और एक सौ पच्चीस का चार गुना पाँच सौ, यहाँ तक पूरी तरह कट जाएगा। तो यक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा? चार सौ। हमसे क्या पूछ रहा है? सी का इनकम। तो सी का इनकम कितना हो जाएगा? सौ यक्स का वैल्यू बताना है, तो चार सौ और गुणे सौ, हमारा आंसर क्या हो जाएगा? चालीस हजार। क्या हो जाएगा? चालीस हजार, तीसरा ऑप्शन। थोड़ा पानी पी लेते हैं। कर है क्वेश्चन, राधा अपनी आय का 25% बचाती है। राधा क्या करती है? अपनी इनकम का 25% सेव करती है। यदि उसके व्यय में 20% की वृद्धि होती है और उसकी आय में 29% की वृद्धि होती है तो उसकी बचत में वृद्धि ज्ञात करें। ऐसा क्वेश्चन हम लोग देखे थे। Radha saves 25% of her income. If his in if his expenditure increases by 20% and his income increases by 29%, then find the increase in his savings. तो क्या होगा? पहले तो इसका राधा का इनिशियल यानी शुरुआत में इनकम मान लेते हैं 100, ये हो गया हमारा इनकम। अब कह रहा है सेव करती है 25%, ये सेव और ये एक्सपेंडिचर, सेव कितना की 25, तो खर्च कितना करेगी, बच गया 75। अब क्या कह रहा है, if his expenditure increases by 20%, जब ये 20% हम बढ़ाएंगे तो कितना हो जाएगा, यानी छः बटे पाँच, पचहत्तर का छः बटे पाँच, तो ये कितना जाएगा, पाँच से काटेंगे पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे। और क्या कह रहा है, उसका इंक्रीज करता है इनकम 29%, यानी जो ये इनकम 100 है ये कितना हो गया है, 129 हो गया है। अच्छा, इनकम 129 हो गया, खर्च 90 हो गया, तो सेविंग कितना हो जाएगा, 10 और 129 में से 90 घटाएंगे आ जाएगा 39। कितना आ गया, 39।
पहले कितना था सेविंग? 25। यही बताना है हमें कितना परसेंट इंक्रीज किया, कितना परसेंट। तो चौदह उनतालीस में से 25 घटाएंगे 14, और पहले कितना था 25 और गुणे 100। ऐसा क्वेश्चन हम लोग एक देखे थे। 25 से कट करेंगे 4 बार, 14 का 4 में गुणा हो जाएगा, हमारा आ जाएगा 56%। अगला ऐसा क्वेश्चन तो आप लोग कई बार देखे होंगे, ठीक है। ए वाला, गेहूं के प्रति किलोग्राम मूल्य में 20% की कमी होने के कारण राम 800 रुपये में 5 किलोग्राम अधिक गेहूं खरीदने में सक्षम है। गेहूं की मूल मात्रा किलोग्राम में कितनी थी? पहले अलग पूछता, ठीक है, अभी निकाला जाएगा। Due to a reduction of 20% in the per KG price of wheat, Ram is able to buy 5 kg more wheat for 800. What was the original quantity of wheat in kg? तो आप ओरिजिनल मात्रा तब निकाल पाएंगे जब आपको ओरिजिनल प्राइस पता चल जाएगा। क्या? जब आपको ओरिजिनल प्राइस पता चल जाएगा। तो ओरिजिनल प्राइस निकालने के लिए क्या करते हैं, देखिए यहाँ पे 20 बटे 100 गुणे 800 और बटे 5, ये इससे कट जाएगा 5 से 4 बार, चार बटे बत्तीस। अभी देखते हैं, 80 800 बटे 5, 20 से 4 बार, चार पचे बीस, चालीस। तो जो हमारा ओरिजिनल प्राइस था वो कितना है, 40 है। तो हमारा इस तरह से निकलेगा। जब हमें ओरिजिनल प्राइस निकालना होगा तो क्या करेंगे, लिखेंगे जितना परसेंट कमी हो रहा है उसको लिखेंगे और नीचे 100 में से घटा के लिखेंगे। तो कितना, 80 और गुणे 800 बटे 5, यानी जितने रुपए में जितना केजी कम अधिक मिल रहा है। 5 से कट करेंगे 4 बार, 80 से कट करेंगे 10 बार, यानी हमारा ओरिजिनल प्राइस कितना है, 40 है। अब 40 रुपए के हिसाब से 800 में कितना गेहूं रहा होगा, 800 में 40 का भाग दे देते हैं, तो क्या आ जाएगा हमारा 20। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, 20।
अगला कह रहा है एक भर्ती परीक्षा में अभ्यर्थियों की सामान्य जागरूकता और गणितीय अभिक्षमता की परीक्षा हुई। सामान्य जागरूकता और गणितीय अभिक्षमता में क्रमशः चौवन प्रतिशत और पैंतालीस प्रतिशत अभ्यर्थी असफल रहे, जबकि सोलह प्रतिशत दोनों में असफल हुए। यदि दोनों में सफल होने वाले अभ्यर्थियों की संख्या 136 है तो अभ्यर्थियों की कुल संख्या कितनी थी? A recruitment test to test the general awareness and mathematical aptitude of the candidates. 54% and 45% candidates failed in general awareness and mathematical aptitude respectively, while 16% failed in both. If the number of candidates who are successful in both is 136, then what was the total number of candidates? तो ये क्या है, आपको फिगर से करना है। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, चौवन प्रतिशत और पैंतालीस प्रतिशत किसमें फेल हुए, जनरल अवेयरनेस और मैथमेटिकल एप्टीट्यूड में, और कितना सोलह परसेंट दोनों में फेल हुआ। तो हम ऐसा फिगर बनाएंगे जिसमें दोनों वाले आ गए, ये जनरल अवेयरनेस हो गया और ये मैथमेटिकल एप्टीट्यूड हो गया। तो चौवन में से सोलह ऑलरेडी हो चुका है, तो चौवन में से हम सोलह घटाएंगे क्या आ जाएगा अड़तीस। फिर पैंतालीस में से सोलह हो चुका है तो घटा देंगे, पैंतालीस में से सोलह घटाएंगे तो कितना आ जाएगा हमारा उनतीस। देखिए तो ये जितने भी हैं ये फेल वाले हैं, ए भी फेल है, ए भी फेल है, ए भी फेल है। पास वाले कहाँ हैं, ये जो गोले के बाहर जो हैं ए, ये पास हैं। क्या है, पास है। तो हम पता कर लेते हैं कुल फेल कितने हैं। तो देखिए अड़तीस, सोलह, चौवन और उनतीस, चौवन में उनतीस जोड़ेंगे, चौवन बीस चौहत्तर, नौ तिरासी, तिरासी परसेंट तो किसी न किसी तरह से फेल हैं। तो पास कितने हैं, सौ में से तिरासी घटा दीजिए, यानी सत्रह परसेंट पास हैं। इस सत्रह परसेंट का वैल्यू कितना है, एक सौ छत्तीस। सत्रह से कट करेंगे, एक परसेंट का मान आ जाएगा आठ। एक परसेंट का वैल्यू क्या आ गया आठ। तो सौ परसेंट का वैल्यू क्या हो जाएगा हमारा, सौ परसेंट का वैल्यू हो जाएगा आठ सौ। क्या हो जाएगा आठ सौ। चौथा ऑप्शन, कह रहा है ए की ऊंचाई बी के ऊंचाई से 20% अधिक है और बी की ऊंचाई सी की ऊंचाई से 20% कम है। सी की ऊंचाई डी की ऊंचाई से 30% अधिक है। यदि सी और ए की ऊंचाई के बीच अंतर 6.8 सेंटीमीटर है तो बी की ऊंचाई सेंटीमीटर में ज्ञात करें। A's height is 20% more than B's height and B's height is 20% less than C's height. C height is 30% more than D height. If the difference between the height of C and A is 6.8 centimeter, then find the height of B in centimeter. तो कितने व्यक्ति हैं? चार व्यक्ति हैं। इनका नाम लिख लेना है सबसे पहले आपको ए बी सी डी। अब सबसे पहले सी और डी से स्टार्ट करना है। कह रहा है सी का जो हाइट है इज 30% मोर, यानी ज़्यादा है किससे? डी से। तो डी का मान लेते हैं सौ एक्स, तो सी का कितना हो जाएगा? एक सौ तीस एक्स हो जाएगा। अब क्या कह रहा है, बी का हाइट जो है 20% लेस है सी की तुलना में, यानी 130 का हमें क्या बताना है? 80% यानी चार बटे पाँच बताना है। एक सौ तीस एक्स गुणे चार बटे पाँच, पाँच से कट करेंगे छब्बीस, छब्बीस का चार में गुणा करेंगे आ जाएगा एक सौ चार एक्स। अब क्या कह रहा है, ए की जो हाइट है 20% अधिक है बी से, तो एक सौ चार एक्स का हम क्या निकाल लेंगे, छह बटे पाँच निकालेंगे। और अंतर किसका दिया है, सी और ए का दिया है, तो ए का तो निकालना ही पड़ेगा। तो देखिए पाँच से कट करेंगे, पाँच दूनी दस, जीरो आठ, छः अठे अड़तालीस को आठ, चार, छः दूनी बारह, एक सौ चौबीस दशमलव आठ। ए का मान क्या आ गया, एक सौ चौबीस दशमलव आठ एक्स। अब क्या कह रहा है यहाँ पे, difference between the height of C and A, यानी जो अंतर है ए और सी के हाइट में 6.8 सेंटीमीटर है। तो यहाँ से हम घटाएंगे, 130 में से 124.8 घटाएंगे, कितना बच जाएगा हमारा, पाँच दशमलव दो। पाँच दशमलव दो एक्स का मान कितना है, छः दशमलव आठ। हमें वैल्यू किसका बताना है, then find the height of B. तो क्या करेंगे हम यहाँ, x का वैल्यू क्या आ जाएगा, 6.8 बटे 5.2, यानी इसको आप अड़सठ बटे बावन भी लिख सकते हो।
हमें किसका वैल्यू बताना है, बी का वैल्यू बताना है। तो 104x का मान क्या आ जाएगा, 104 का गुणा कर देते हैं, बावन से कट करेंगे दो बार, अड़सठ का दो में गुणा हो जाएगा, हमारा आंसर कितना आ जाएगा 136। कितना आ जाएगा हमारा आंसर 136। तो जैसे क्वेश्चन में कह रहा था वैसे हम लोगों ने क्या किया, मानते गए हैं, ठीक है। ऑप्शन चौथा। अगला क्वेश्चन, कक्षा ए और बी में छात्रों की कुल संख्या बहत्तर है। कक्षा ए में छात्रों की संख्या कक्षा बी में छात्रों की संख्या से चालीस प्रतिशत अधिक है। कक्षा बी में छात्रों के औसत अंक कक्षा ए के छात्रों के औसत अंकों से पचास प्रतिशत अधिक है। यदि कक्षा ए और बी के सभी छात्रों के औसत अंक अट्ठावन हैं तो कक्षा बी के छात्रों के औसत अंक कितने हैं? The total number of students in class A and B is 72. The number of students in class A is 40% more than the number of students in class B. The average marks of the students in class B is 50% more than the average marks of the student of class A. If the average marks of all the students of class A and B together is 58, then what is the average marks of the student in of class B? तो देखिए कैसे कैसे घुमा के क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बड़ा क्वेश्चन देख के डरना नहीं है। हमें क्या जानकारी दिया है, पहले ए और बी का जो क्लास का है बहत्तर है, लेकिन उसके पहले ए प्लस बी का कितना है, सेवेंटी टू है। ए तो नंबर में है। अब कह रहा है A is forty percent more than the number of student in class B, चालीस प्रतिशत अधिक है। तो हम कोई ऐसा नंबर लेते हैं आसान सा जिसका चालीस प्रतिशत अधिक कर दिया जाए, तो इसको ले लेते हैं दस एक्स और ये हो जाएगा हमारा चौदह एक्स। चालीस प्रतिशत देखिए अधिक हो गया कि नहीं हो गया, चालीस प्रतिशत अधिक हुआ कि नहीं हुआ, हो गया। अब इस दोनों का वैल्यू जो है बहत्तर है, यानी चौदह एक्स प्लस दस एक्स बराबर सेवेंटी टू, चौबीस एक्स बराबर सेवेंटी टू, एक्स बराबर क्या आ जाएगा तीन, यानी कि क्लास ए में कितने हैं बयालीस हैं, क्लास बी में कितने हैं तीस है। अब क्या कह रहा है, the average marks of the student in class B is fifty percent more than the average marks of the students of class A, यानी कि इसके क्लास के जो औसत है बी का अधिक है ए की तुलना में पचास परसेंट। तो क्या करते हैं, अब फिर हम मान लेते हैं कुछ वाई वाई मान लेते हैं, मान लेते हैं इसका दो वाई है एवरेज, एवरेज मान रहे हैं हम, तो इसका क्या हो जाएगा तीन वाई।
अब क्या करेंगे, इस बयालीस का गुणा दो में वाई में करेंगे तो बयालीस दूनी चौरासी वाई प्लस तीस तियाएं नब्बे वाई। ऐसा हमने क्यों किया, इससे हमें टोटल मार्क पता चल जाएगा। टोटल मार्क हम क्यों निकाल रहे हैं, हमें टोटल मार्क यहाँ पता चल जाएगा क्योंकि सभी का औसत अट्ठावन है, लड़के हैं कितने बहत्तर, यानी बहत्तर गुणे अट्ठावन। क्या बहत्तर गुणे अट्ठावन। हमें क्या करना है, तीन वाई का मान बताना है। क्या बताना है, यही तो हमसे पूछ रहा है। What is the average mark of the student of class B, हमने यही तो माना है। क्लास ए के बच्चों का औसत दो वाई, क्लास बी के बच्चों का औसत तीन वाई है। अब इसी को सॉल्व करना है। चौरासी वाई और नब्बे वाई जोड़ देंगे, नब्बे अस्सी एक सौ सत्तर एक सौ चौहत्तर वाई बराबर बहत्तर गुणे अट्ठावन। अट्ठावन से कट करेंगे, एक सौ चौहत्तर को कटेगा कितनी बार, तीन बार, यानी तीन वाई बराबर हमारा क्या आ गया, सेवेंटी टू। इसी का तो हमें वैल्यू बताना था, हमें क्या बताना था, तीन वाई का वैल्यू बताना था। तो क्वेश्चन बड़ा था, लेकिन अगर आप इसको ऐसे लगाते जाएंगे तो क्या आसानी से देखिए लग गया। क्वेश्चन को आपको समझना है कि क्या चीज़ से आपको क्या चीज़ निकालना है। यहाँ पे हमें क्या दिया था, the total number of student in class A and B seventy two, ठीक है। अब कह दिया the number of student in class A is forty percent more than the number of student in class B, यानी क्लास ए में जो बच्चे हैं क्लास बी की तुलना में चालीस प्रतिशत अधिक है। यानी अब हम निकाल सकते हैं बच्चों की संख्या। चौदह एक्स ए हो गया, दस एक्स ए हो गया, चौबीस एक्स का वैल्यू बहत्तर आया, एक्स का वैल्यू तीन आया। अब हमें पता चल गया बच्चे कितने हैं, बयालीस और तीस। अब कह रहा है इनका जो पासिंग मार्क है पचास परसेंट बी का अधिक है, जो औसत अंक है क्लास बी के बच्चों का। तो देखिए पचास परसेंट हमने अधिक कर दिया, दो वाई इसको लिख दिया, तीन वाई इसको लिख दिया। अब इसका इसमें गुणा करेंगे तो क्लास ए के बच्चों का टोटल पता चल जाएगा, तीस का गुणा तीन वाई में करेंगे तो क्लास बी के बच्चों का टोटल पता चल जाएगा। और हमें जो है ए और बी का पूरा का औसत दिया है कितना, अट्ठावन। तो इधर में इन दोनों को जोड़ेंगे और इधर बहत्तर गुणे अट्ठावन कर देंगे, हमारा तीन वाई का वैल्यू आ जाएगा सेवेंटी टू। अगला क्वेश्चन, पिछले वर्ष किसी परीक्षा में विद्यालय ए में 300 छात्र शामिल हुए और 100 बटे तीन प्रतिशत छात्र अनुत्तीर्ण हुए। उसी वर्ष परीक्षा में विद्यालय बी से 480 छात्र शामिल हुए। विद्यालय ए और बी से कुल 60 प्रतिशत छात्र उत्तीर्ण हुए। विद्यालय बी से अनुत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत ज्ञात करें। Last year 300 students appeared in class A in an examination and 100 by 3% students failed. In the same year, 480 students from school B appeared in the examination. Total 60% students passed from school A and B together. Find the percentage of failed students from school B. कहानी पूरा देख लिया। अब देखिए, last year 300 student appeared in examination. अब देखिए 300 का 100 बटे तीन कितना हो जाएगा? 300 का 100 बटे तीन सौ, देखिए परसेंटेज में 100 बटे तीन सौ हो जाएगा। 300 से 300 कट गया, यानी 100 बच्चे क्या हुए, फेल हुए। तो इसको मिटा के हम लिखते हैं, 300 में से 100 फेल हुए, पास कितने हुए, 200। अब उसी साल में 480 स्टूडेंट क्लास बी में अपीयर हुए। एक क्लास ए है, बी में 480 अपीयर्ड हुए हैं। अब कह रहा है total 60% student pass from school A और बी, यानी स्कूल ए और बी से 60% लड़के पास हुए हैं। तो ए और बी का कुल लड़का जोड़ा जाएगा तो 300 यहाँ, 480 यहाँ, कितना हो जाएगा, चार तीन सात सौ अस्सी। अब कह रहा है इस 780 में से 60% पास हुआ, 60% पास हुआ तो निकाल लेते हैं इसका 60% यानी तीन बटे पाँच, पाँच से कट करते हैं, पाँच एक कम पाँच, पाँच पचे पच्चीस, तीन बचा पाँच छक्का तीस, तीन छक्का अट्ठारह को आठ, तीन पचे पंद्रह, एक सोलह, तीन एक कम तीन और एक चार, चार सौ अड़सठ। यानी कुल बच्चे जो है कितने पास हुए हैं ए और बी से, 468। तो देखिए हमें बताना क्या है, उसी हिसाब से हम चलेंगे। Find the percentage of failed students from school B. तो अगर 468 लड़के पास हुए 780 में से, तो फेल्ड स्टूडेंट कितने हैं?
तो निकाल लेते हैं यहाँ से, 780 में से घटा देते हैं, 10 में से 8 गया 2, 7 में से 6 गया 1, 7 में से 4 गया 3। कुल बच्चे फेल कितने हैं? 312। ए और बी से टोटल मिला के 100 बच्चे फेल हैं ए में, यानी बी में फेल कितने हैं? 212। और पास कितने हैं? अभी यहाँ से देख लेते हैं, 480 में से घटा लेते हैं, 10 में से 2 गया 8, 7 में से 1 गया 6, 4 में से 2 गया 2, यानी 268 पास है। हमें लेकिन सिर्फ फेल वालों को बताना है, तो कर देते हैं 212 बटे 480 और गुणे 100। हमें बी में जो लड़के फेल्ड हैं उसका परसेंटेज बताना है। 0 से 0 कट जाएगा और 4 से भी कट जाएगा, 4 से 12 बार, 4 पचे 20, 4 तीन 12। अब किससे कटेगा? 4 से नहीं कटेगा, 6 से कट जाएगा, 2 से कटेगा, ये 6 बार और ये 5 बार। 5 तिया 15 को 5 1 बचा, 5 पचे 25 एक 26 और नीचे ये 6। हमारा आंसर क्या आ जाएगा? दो सौ पैंसठ बटे छः परसेंट। क्या आ जाएगा? दो सौ पैंसठ बटे छः परसेंट। अगर पास पूछता तो हम दो सौ अड़सठ बटे चार सौ अस्सी करते, फेल पूछ रहा है तो दो सौ बारह बटे चार सौ अस्सी किया गया। करें एक कक्षा में 100 विद्यार्थी हैं, क्या है? एक कक्षा में 100 विद्यार्थी हैं जिनमें से 70% लड़कियां हैं और शेष लड़के हैं। एक परीक्षा में लड़कियों का औसत स्कोर लड़कों की तुलना में 20% अधिक है। यदि सभी विद्यार्थियों का औसत स्कोर, ये स्कोर है, इसको नहीं, 57 है, तो लड़कों का औसत स्कोर कितना है? There are 100 students in a class, out of which 70% are girls and the rest are boys. The average score of girls in an examination is 20% more than that of boys. If the average score of all the students is 57, then what is the average score of the boys? तो ऐसा क्वेश्चन हम लोगों ने देखा था। देखिए क्या कह रहा है, एक कक्षा में 100 विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट कितने हैं? 100। अब यहाँ पे गर्ल्स कितनी हैं? 70। बॉयज कितने हो जाएंगे? 30। अब एक परीक्षा में लड़कियों का औसत स्कोर लड़कियों की तुलना में 20% अधिक है, यानी लड़कों लड़कियों का कितना है? अगर आप 6 यक्स ले लेते हैं और लड़कों का कितना हो जाएगा? 5 यक्स। क्या लड़कियों का छः एक्स लेना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि बीस परसेंट एक्स्ट्रा है, लड़कों का पाँच एक्स। अब कह रहा है यदि सभी विद्यार्थियों का औसत स्कोर सत्तावन है तो देखिए सत्तर का गुणा हम करेंगे छः एक्स में, तो करते हैं सात छः बयालीस, चार सौ बीस एक्स प्लस तीस का गुणा पाँच में एक सौ पचास एक्स। क्यों किया गया? अब हमें ये टोटल स्कोर पता चल गया। क्या कर, पता चल गया? Total score. अब फिर क्या करेंगे, सत्तावन का गुणा सौ में कर देंगे, कितना आ जाएगा? फाइव सेवन डबल जीरो। इससे भी हमें टोटल स्कोर पता चल गया, यानी टोटल स्कोर बराबर टोटल स्कोर 420 में 150 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा? 570 एक्स बराबर फाइव सेवन डबल जीरो। हमसे क्या पूछ रहा था? लड़कों का औसत स्कोर, लड़कों का क्या है? पाँच एक्स, पाँच एक्स का वैल्यू बताना है, तो करते हैं जीरो से जीरो, सत्तावन से कट करेंगे दस बार, एक्स का वैल्यू क्या आया? दस आया, पाँच एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा? फाइव इंटू टेन यानी कि पचास। क्या हो जाएगा हमारा आंसर? पचास। चौथा ऑप्शन। अगला क्वेश्चन कह रहा है जब चीनी का मूल्य 30% बढ़ जाता है तो व्यक्ति चीनी पर अपना खर्च केवल 12% बढ़ाता है, उसे किस प्रतिशत से अपनी चीनी की खपत में कमी करनी चाहिए जिससे उसके व्यय का स्तर समान बनाया रखा जा सके। वो सिर्फ 12% ही बढ़ाना चाहता है, ध्यान दीजिएगा। When the price of sugar increases by 30%, the person increases his expenditure on sugar by only 12%. Only he wants expenditure increase 12%. By what percent should he reduce his consumption of sugar so as to maintain the same level of expenditure? तो क्या कर रहा है, मान लेते हैं हम इसका सौ एक्स है खर्चा फर्चा कुल, अब कह रहा है तीस प्रतिशत बढ़ जाता है, कितना बढ़ रहा है? तीस प्रतिशत, तो तीस प्रतिशत यहाँ बढ़ाते हैं यानी तेरह बटे दस लिख देते हैं। लेकिन वो क्या चाहता है कि सिर्फ बारह प्रतिशत बढ़े, यानी ये सौ यक्स जो है सिर्फ एक सौ बारह यक्स तक पहुंचे, इससे ज्यादा मत पहुंचे। वो कितना चाह रहा है, अंत जो चाह रहा है बारह यक्स। अब बताना है खपत में कितना कमी, तो यहीं पे कर देंगे हम गुणे सौ माइनस ए, ठीक है, बटे सौ। अब एक्स से एक्स से हटा दीजिए, ठीक है। अब इस सौ से इस सौ को कट कर दिए, और कुछ काटने लायक है क्या? यहाँ दस बचा है, यहाँ गुणा कर देते हैं, तेरह का गुणा यहाँ में, तेरह सौ माइनस तेरह ए बराबर वन वन टू जीरो।
सब कुछ सही है यहाँ पे। तेरह ए को इधर लाएंगे, तेरह ए को ग्यारह सौ बीस को इधर लाएंगे, एक सौ अस्सी हो जाएगा। ए बराबर आ जाएगा एक सौ अस्सी और बटे तेरह। कट करेंगे, तेरह कम तेरह बच गया पाँच, तेरह तिया उनतालीस, ग्यारह बच गया एक सौ दस, तेरह बटे एक सौ चार, छः बच गया साठ, तेरह चौको बावन, यानी तेरह दशमलव आठ चार परसेंट के लगभग में होगा। क्या तेरह दशमलव आठ चार या तेरह दशमलव आठ पाँच? तो हम लोग देखते हैं तेरह दशमलव आठ पाँच, क्योंकि उसके बाद भी कुछ आता तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। करे कोई व्यक्ति भौतिक विज्ञान की दस किताबें और रसायन विज्ञान की कुछ किताबें ऑर्डर करता है। रसायन विज्ञान की किताब का मूल्य भौतिक विज्ञान की किताब के मूल्य से दो गुना है। बिल बनाते समय गलती से क्लर्क भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान की किताबों की संख्या को प्रतिस्थापित कर देता है, जिसके बिल में बारह दशमलव पाँच प्रतिशत कमी हो जाती है। मूल क्रम में भौतिक विज्ञान की की किताबों की संख्या और रसायन विज्ञान की किताबों की संख्या का अनुपात ज्ञात करें। ए पर्सन क्या है, a person orders ten books on physics. तो देखते हैं कौन कौन सा बुक ऑर्डर कर रहा है, फिजिक्स का और केमिस्ट्री का। फिजिक्स दस ऑर्डर करता है, केमिस्ट्री का मान लीजिए एक्स ऑर्डर करता है। अब क्या कह रहा है, the cost of chemistry book is twice the cost of a physics book. यानी इसका अगर दो रुपये प्राइस है तो इसका प्राइस एक रुपया है। खर्चा कितना पड़ा, इस पे दस रुपया पड़ा, इस पे दो एक्स पड़ा। ये कितना हो जाएगा, कुल खर्चा कितना हो जाएगा, टू एक्स प्लस दस। कब, पहला कंडीशन, पहला शर्त के अनुसार। अब क्या कर रहा है, by mistake the clerk substitutes the number of books of physics and chemistry. यानी वो गलती से क्या करता है, फिजिक्स और केमिस्ट्री का नंबर बदल देता है जो किताबों का है, यानी दस केमिस्ट्री का कर देता है और एक्स फिजिक्स का कर देता है। अब क्या हुआ, और महंगा तो है ही, तो इसमें दो का गुणा होगा, केमिस्ट्री दो गुना है अब भी, और फिजिक्स में एक का गुणा, तो ये कितना आ जाएगा सेकंड के हिसाब से x plus बीस आ जाएगा। और अब क्या हो गया, पहले से बीस बारह दशमलव पाँच प्रतिशत कम हो गया। क्या हो गया, बारह दशमलव पाँच प्रतिशत कम हो गया। तो इसी पे अब हम सॉल्व करेंगे। टू एक्स प्लस दस को बारह दशमलव पाँच प्रतिशत कम करेंगे, उसका वैल्यू एक्स प्लस बीस के बराबर होगा। तो यहाँ मिटाते हैं, टू एक्स प्लस दस, टू एक्स प्लस दस, बारह दशमलव पाँच प्रतिशत कम करने का मतलब है सात बटे आठ। मैंने आपको शुरुआत में बताया था, ध्यान दीजिए, क्या सात बटे आठ, यानी इसमें करेंगे गुणे सात बटे आठ, इसका वैल्यू किसके बराबर है, इस x plus बीस के बराबर है। गुणा करते हैं, सात का गुणा इसमें चौदह एक्स प्लस सत्तर बराबर आठ का गुणा इसमें आठ एक्स प्लस बीस का गुणा आठ में एक सौ साठ। इसको अब मिटा दीजिए, अभी हमारा इससे काम नहीं है। चौदह एक्स में से आठ एक्स घटाएंगे छः एक्स, एक सौ साठ में से सत्तर घटाएंगे नब्बे आ जाएगा। एक्स का वैल्यू आ जाएगा हमारा क्या, पंद्रह। हमसे पूछ क्या रहा है, find the ratio of the number of physics books to the number of chemistry books in the original order. तो x का वैल्यू कितना आ गया पंद्रह, यानी केमिस्ट्री का पंद्रह बुक है और फिजिक्स का दस बुक है। तो हमें किसका किससे पूछ रहा है ये देख लेते हैं। मूल क्रम में भौतिक विज्ञान की किताबों की संख्या और रसायन विज्ञान की किताबों की संख्या का अनुपात ज्ञात करें। तो फिजिक्स का कितना था दस और केमिस्ट्री का कितना था पंद्रह, तो अनुपात क्या हो जाएगा पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, यानी दो और तीन का अनुपात हो जाएगा। कितने का, दो और तीन का। तो दूसरा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, किसी कर्मचारी को उसके वेतन में दो क्रमागत वेतन वृद्धि मिलती है, जिसके परिणाम स्वरूप उसका वेतन प्रारंभिक वेतन का दो दशमलव पाँच गुना हो जाता है। उसकी पहली प्रतिशत वेतन वृद्धि ज्ञात करें यदि दूसरी प्रतिशत वृद्धि पहले की तुलना में चार गुना अधिक है।
An employee gets two successive increments in his salary, as a result of which his salary becomes 2.5 times of the initial salary. Find his first percentage increment if the second percentage increment is 4 times more than the first. यानी अगर पहला इंक्रीमेंट x है, पहला इंक्रीमेंट x है तो दूसरा इंक्रीमेंट चार गुना है, यानी चार एक्स है। ठीक है, अब मान लेते हैं हम सैलरी पहले सौ रुपया था और जब ये दो इंक्रीमेंट लगा तब उसका सैलरी पहुंच गया ढाई सौ। कितना हो गया, देखिए यहाँ लिखा हुआ है two point five times of the initial salary. तो सॉल्व करते हैं, पहला इंक्रीमेंट सौ प्लस एक्स बटे सौ यहाँ, फिर गुणे सौ प्लस चार एक्स बटे सौ, सौ से सौ कट जाएगा, सौ का गुणा यहाँ कर देते हैं और इसका इसमें गुणा करते हैं, सौ का गुणा सौ में दस हजार, सौ का गुणा चार एक्स में प्लस चार सौ एक्स, सौ का गुणा एक्स में सौ एक्स, सॉरी चार सौ का गुणा तो हम लोग कर दिए, दस हजार आ गया और चार सौ एक्स कर दिए। अब एक्स का गुणा करेंगे सौ में सौ एक्स आ जाएगा और ये आ जाएगा चार एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा पच्चीस हजार। अब क्या करते हैं, चार सौ एक्स और सौ एक्स को जोड़ देंगे, यानी चार एक्स स्क्वायर प्लस पाँच सौ एक्स, पच्चीस हजार में से दस हजार घट जाएगा, हो जाएगा बराबर पंद्रह हजार। अब काट पीट कर लेते हैं, यहाँ पे कुछ ए एक्स स्क्वायर बचेगा, चार से कट करेंगे एक सौ पच्चीस एक्स बचेगा और इसको माइनस इधर ले आके कट करते हैं, चार तिहाई बारह, चार तिहाई बारह, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पच्चीस बीस, तीन हजार सात सौ पचास हो गया। अब आपको ऐसा संख्या पता करना है कि घटाने से 125 आए और गुणा करने से तीन सौ पच, घटाने से 125 आए और गुणा करने से 3750 आए। तो मान लो अगर आपका हो 150, 150 का 25 में गुणा करें तो कितना आ जाएगा, जीरो, पंद्रह पचे पचहत्तर को पाँच, सात बचा पंद्रह दूनी तीस, हाँ ये हमारा क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, 150 में से हम 25 घटाएंगे माइनस तीन सौ, तीन हज़ार सात सौ पचास बराबर जीरो। इसको सॉल्व करेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस एक सौ पचास एक्स माइनस पच्चीस एक्स माइनस तीन हज़ार सात सौ पचास बराबर जीरो। एक्स कॉमन हो जाएगा, यहाँ पे एक्स प्लस एक सौ पचास हो जाएगा, यहाँ पे माइनस पच्चीस कॉमन हो जाएगा, तो एक्स, एक्स प्लस यहाँ पे आपका आ जाएगा एक सौ पचास आ जाएगा बराबर जीरो। एक ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स माइनस पच्चीस और एक ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स प्लस एक सौ पचास। तो हम क्या करेंगे, बराबर जीरो, तो इस x minus पच्चीस वाले को लेंगे, यानी हमारा x का जो वैल्यू आ जाएगा कितना आ जाएगा, पच्चीस परसेंट। क्या पच्चीस परसेंट, यही हमारा आंसर हो जाएगा। अगर हमसे पूछता कि दूसरा जो वृद्धि वो कितना था, तो दूसरा वृद्धि जो था वो सौ प्रतिशत था। पहला वृद्धि पच्चीस प्रतिशत, दूसरा वृद्धि सौ प्रतिशत। तो इसको आप फोटो ले लीजिए ताकि जूम, अ, मतलब लिख लीजिए, ठीक है, इसको लिख लीजिए। अगला क्वेश्चन, एक निर्वाचन क्षेत्र में कुल मतदाताओं में से पचपन प्रतिशत पुरुष और शेष महिलाएं हैं। यदि चालीस प्रतिशत पुरुष अशिक्षित तथा चालीस प्रतिशत महिलाएं शिक्षित हैं, तो अशिक्षित महिलाओं की संख्या अशिक्षित पुरुषों की संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है? इंग्लिश में भी देख लिया जाए। In a constituency, 55% of the total voters are male and the rest are female. If 40% of the males are illiterate and 40% of the females are educated, then the number of illiterate females is what percent more than the number of illiterate males? तो देखते हैं, कह रहा है एक निर्वाचन क्षेत्र में मान लीजिए सौ परसेंट है, अब 55% मेल हैं, फीमेल कितने हो जाएंगी 45। अब कह रहा है यदि 40% पुरुष अशिक्षित हैं तो 55 का 40% यानी दो बटे पाँच कितना हो जाएगा 22। ये क्या है अशिक्षित यानी अनएजुकेटेड, और एजुकेटेड कितने हो जाएंगे 33। अब क्या कह रहा है, तथा 40% महिलाएं शिक्षित हैं। 40% का मतलब दो बटे पाँच, पाँच से भाग देंगे पाँच नौ पैंतालीस, यानी एजुकेटेड महिलाएं कितनी हैं 18 और अनएजुकेटेड कितनी हैं 27।
पैंतालीस में से अट्ठारह घटा दिए, सत्ताईस आ गया। अब क्या कर रहा है, अशिक्षित महिलाओं की संख्या अशिक्षित पुरुषों की संख्या से कितनी प्रतिशत अधिक है। तो अशिक्षित पुरुषों की संख्या क्या है, अशिक्षित महिलाओं की संख्या कितनी है 27, अशिक्षित पुरुषों की संख्या कितनी है 22, तो कितना अधिक है, 5 अधिक है। किससे अधिक है, इस 22 से अधिक है, गुणे 100 कर देंगे, 2 से कट करेंगे 11, ये आ जाएगा 50, 50 पच्चे ढाई सौ बटे ग्यारह आएगा हमारा आंसर। देखें दशमलव में है क्या, तो दशमलव में कर लिया जाए, ढाई सौ बटे ग्यारह को, ग्यारह दूनी बाईस, तीन बचा, फिर ग्यारह दूनी बाईस, आठ अस्सी हो जाएगा, ग्यारह सते सतहत्तर। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, बाईस दशमलव सात प्रतिशत। करें दो संख्याओं ए और बी का अनुपात तेरह सत्रह है। यदि ए में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि और बी में तीस प्रतिशत की वृद्धि होती है तो ए और बी का नया अनुपात ज्ञात करें। The ratio of two numbers A and B is thirteen and seventeen. If A is increased by fifteen percent and B by thirty percent, then find the new ratio of A to B. तो देखिए क्या है, एक सौ तीस और मान लीजिए एक सौ सत्तर है, पहला पंद्रह परसेंट और ये तीस परसेंट बढ़ा, यानी इसको लिख सकते हैं तेईस बटे बीस, और इसको तीस परसेंट बढ़ रहा है यानी तेरह बटे दस। इसको काटेंगे दो बार, दो का गुणा यहाँ कर दीजिए, तेईस का गुणा यहाँ करते तेईस जीरो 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 काट देते हैं, क्या ये जीरो लिखना नहीं पड़ेगा। तेईस तिया उनहत्तर को नौ छः बचा, तेईस एकम तेईस छः उनतीस, और यहाँ पर क्या बचा सत्रह का सत्रह दूनी चौंतीस और गुणे तेरह, तेरह से कटेगा क्या है, हाँ कटेगा, तेरह दूनी छब्बीस, तीन बचा, तेरह तिया उनतालीस, यानी जो नया अनुपात हो जाएगा तेईस और चौंतीस का हो जाएगा। कितने का, तेईस और चौंतीस का। कह रहा है रीना का चौबीस प्रतिशत वेतन सुनीता के अड़तीस प्रतिशत वेतन के बराबर है। वीना का वेतन रीना और सुनीता के कुल वेतन का दो तिहाई है। यदि वीना का वेतन बासठ हजार रुपये है तो सुनीता का वेतन ज्ञात करें। 24% of Reena's salary is equal to 38% of Sunita's salary. Salary of Veena is two-thirds of the total salary of Reena and Sunita. If Veena's salary is 62,000, then find the salary of Sunita. तो देखिए कुल कहानी क्या दिया है, वीना का वेतन रीना और सुनीता के कुल वेतन का दो तिहाई। यदि वीना का वेतन कितना है? बासठ हजार। वीना कितनी है? बासठ हजार। ये कह रहा है रीना और सुनीता के कुल वेतन का दो तिहाई है, तो रीना और सुनीता का कुल वेतन कितना हो जाएगा? ये टू बाई थर्ड है तो पूरा कितना हो जाएगा? ये मान लीजिए रीना और सुनीता का कितना है? तीन यक्स है, तो तीन यक्स का दो बटे तीन दो यक्स हो जाएगा। दो यक्स का वैल्यू कितना है? बासठ हजार। तो x का वैल्यू क्या हो जाएगा? इकतीस हजार। तीन एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा? इकतीस या तिरानवे हजार। कितना? तिरानवे हजार। यानी रीना और सुनीता का कितना हो जाएगा? तिरानवे हजार। अब क्या कहा है? रीना का 24 प्रतिशत वेतन सुनीता के 38 प्रतिशत के बराबर है। यानी रीना का 24 बटे सौ करिए या ना करिए, यहाँ सुनीता के 38 प्रतिशत के बराबर है, बटे सौ, यहाँ भी बटे सौ, सौ से सौ कट जाएगा, दो से बारह बार, ये उन्नीस बार। यानी रीना और सुनीता का जो अनुपात है कितना है? उन्नीस बटे बारह है। क्या है? उन्नीस बटे बारह। सुनीता का वेतन बताना है, कुल अनुपात, कुल वैल्यू भी पता है आपको, तो कर देते हैं हम तिरानवे हजार गुणे बारह और बटे उन्नीस और बारह इकतीस, इकतीस से काटेंगे इसको तीन बार हजार, तीन हजार का बारह में गुणा करेंगे हमारा आ जाएगा छत्तीस हजार। क्या आ जाएगा? छत्तीस हजार। अगला क्वेश्चन करा, किसी विषय के 180 अंकों की परीक्षा में 75 प्रतिशत अंक थ्योरी के लिए और शेष प्रोजेक्ट कार्य के लिए आवंटित किए जाते हैं। वीना थ्योरी में 60 प्रतिशत अंक प्राप्त करती है। इस विषय में कुल बासठ प्रतिशत अंक प्राप्त करने के लिए उसे प्रोजेक्ट में कितने प्रतिशत अंक चाहिए? In an examination of 180 marks in a subject, 75% marks are allotted to theory and rest to project work. Veena secured 60% marks in theory. What percentage of marks does he need in the project to get 62% mark in the subject? तो देखिए, हमें जो है परसेंटेज ही पूछा है, हमें नंबर नहीं पूछा है। हमसे क्या पूछा है देखिए, what percentage of marks does he need in the project. हमें जो है परसेंटेज ही पूछा है। तो क्या करेंगे हम, हमें इस नंबर से कोई मतलब ही नहीं है। टोटल 100 नंबर है, ठीक है, मान लेते हैं हम अपनी तरफ से 100 परसेंट है, अब कह रहा है 75% थ्योरी के लिए है and the rest to project. तो देखिए प्रोजेक्ट के लिए कितना है 25%, थ्योरी के लिए कितना है 75%। यहाँ थ्योरी लिख दी। अब क्या कह रहा है 60% मार्क उसको थ्योरी में मिल गया, तो पैंसठ का 60% का मतलब तीन बटे पाँच, साठ प्रतिशत का मतलब कितना तीन बटे पाँच, पाँच से काटेंगे पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी इसमें उसको कितना मिला पैंतालीस। अब आपको बताना है इसमें कितना नंबर ले आए हो, कितना न-, परसेंट नंबर ले आए, ठीक है, कितना प्रतिशत ले आए कि उसका टोटल इस सब्जेक्ट में बासठ परसेंट होना चाहिए। कितना 62% होना चाहिए। तो क्या करेंगे हम, देखिए इस बासठ में से 45 घटाएंगे तो हमें ये पता चल जाएगा उसको प्रोजेक्ट में कितना चाहिए। तो बासठ में से 45 घटाएंगे कितना आ जाएगा 17 नंबर, यानी उसको प्रोजेक्ट में 17 चाहिए। ये 17 कितने में से चाहिए, 25 में से चाहिए, और गुणे 100। 25 से कट करेंगे 4 बार, 17 का 4 में गुणा करेंगे क्या आ जाएगा हमारा 68 आ जाएगा। क्या आ जाएगा 68 आ जाएगा। फोर्थ ऑप्शन कह रहा है 5500 का 9% प्लस 1100 का 2.4% माइनस 1600 का 40% का मान क्या होगा। तो निकाला जाए 5500 का 9%, 5500 गुणे नौ बटे सौ प्लस ग्यारह सौ गुणे दो दशमलव चार बटे सौ माइनस सोलह सौ गुणे चालीस बटे सौ करते हैं। यहाँ पे हम दो जीरो से दो जीरो कट गया, दो जीरो से दो जीरो कट गया, दो जीरो से दो जीरो कट गया। नौ पचे पैंतालीस को पाँच बचा हमारा चार, नौ पचे पैंतालीस चार उनचास, ग्यारह चौक चौवालीस को चार, चार बचा, ग्यारह दिन बाईस चार छब्बीस, छब्बीस दशमलव चार, ये कितना आ जाएगा हमारा सोलह चौका चौंसठ, छः सौ चालीस। इसको जोड़ते हैं दशमलव चार आ जाएगा, छः और पाँच ग्यारह को एक, नौ दो ग्यारह एक बारह को दो एक बचा, चार और एक पाँच। अब छः सौ चालीस इसमें से घटाना है तो चार छः सौ चालीस में से हम क्या करेंगे, पाँच सौ इक्कीस दशमलव चार को घटाएंगे, तो दस में से चार गया छः, फिर नौ में से एक गया आठ, यहाँ पे तीन में से दो गया एक, छः में से पाँच गया एक, और माइनस चिन्ह लगा देंगे। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, दूसरा। हमारा आंसर किस में आएगा, ये माइनस में आ जाएगा। कह रहा है किसी संख्या को 25% तक बढ़ाने के लिए उस संख्या को किस संख्या से गुणा करना चाहिए। To increase a number by 25% by what number should that number be multiplied. यानी मान लीजिए कोई संख्या 100% है, आप उसको 125 बनाना चाहते हैं, कोई नंबर 100 है तो आप किसका गुणा करेंगे। मान लेते हैं हम ए बाई बी का गुणा करेंगे। किसका, ए बाई बी का गुणा करेंगे, तो ए बाई बी बराबर हमारा क्या आ जाएगा, 125 बटे सौ। कट करेंगे, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, यानी हमें पाँच बटे चार से मल्टीप्लाई करना होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है एक कक्षा में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 10 अधिक है। यदि लड़कों की संख्या में 10% की वृद्धि कर दी जाए और लड़कियों की संख्या में 5% की वृद्धि कर दी जाए तो लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से अधिक होगी। उस कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या कितनी है? एक कक्षा में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 10 अधिक है, ठीक है। एक गर्ल्स हो गई x प्लस दस, एक बॉयज हो गए x, दस अधिक है। अब कह रहा है लड़कों की संख्या में 10% की वृद्धि कर दी जाए, यानी इसमें 10% का यहाँ पे कुछ छूटा है, ठीक है, यहाँ पे जो है कुछ छूटा है। अब कैसे पता चलेगा कुछ छोटा है, इसको देखना पड़ेगा, तब इतना अधिक होगा तब जाके जो है वो उसका आंसर हम लोग निकाल पाएंगे। यहाँ पे कुछ छूटा है, इसको देख लेंगे हम। 26 किस संख्या का 0.4% है? तो लिख लेते हैं 26, मान लेते हैं यक्स का कितना है 0.4%।
मान लेते हैं x का x का 0.4 परसेंट यानी 0.4 बटे सौ बराबर कितना, 26। तो ये कितना हो जाएगा, x गुणे चार बटे एक हजार बराबर छब्बीस। चार से कट करेंगे 250, x बराबर 250 और गुणे छब्बीस, जीरो पच्चीस छक्का डेढ़ सौ को जीरो पंद्रह बचा, पच्चीस दूनी पचास और पंद्रह पैंसठ। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, पहला ऑप्शन। अगला क्वेश्चन करा, यदि दूध का मूल्य साठ रुपये प्रति किलोग्राम से बढ़कर सत्तर रुपये प्रति किलोग्राम हो जाता है तो एक व्यक्ति को दूध की खपत कितने प्रतिशत से कम कर देनी चाहिए ताकि खर्च समान रहे। If the price of milk increase from 60 per kg to 70 per kg, then by what percent should a person reduce the consumption of milk so that the expenditure remains the same? तो देखिए कितना बढ़ रहा है, दस रुपये बढ़ रहा है, ठीक है। और नीचे क्या करते हैं हम, जितना बढ़ता है उसको जोड़ के लिख देते हैं सौ। लेकिन यहाँ पे परसेंटेज पहले हमें ये निकालना है कितना परसेंट बढ़ रहा है, बटे साठ और गुणे सौ। जीरो से जीरो कट गया, सौ बटे छः यानी पचास बटे कितना आ गया, तीन आ गया। ये कितना बढ़ रहा है, पचास बटे तीन परसेंट। अब कह रहा है कि यदि किसी वस्तु का मूल्य पचास बटे तीन बढ़ा तो आप कितना प्रतिशत कम कर देंगे कि खर्च ना बढ़े। तो पचास बटे तीन और नीचे सौ प्लस पचास बटे तीन और गुणे सौ कर देंगे। तीन का गुणा यहाँ पे सौ में तो कितना हो जाएगा, पचास बटे तीन बटे तीन सौ पचास और बटे तीन और गुणे सौ। तो ये तीन से तीन कट जाएगा, पचास से इसको कट करेंगे हमारा कितना आ जाएगा, पचास सात बार, यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सौ बटे सात। अब देखते हैं आंसर दशमलव में है कि किसमें है। तो सौ बटे सात आया तो हम कट करते हैं सात से, सात एक कम सात, कितना बच गया हमारा, तीन बच गया, सात चौक अट्ठाईस, तो चौदह सिर्फ इसी में है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो ये फ्रेंड्स तीस क्वेश्चन जो है परसेंटेज के थे, ठीक है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन थे। जब आप इनको प्रैक्टिस करेंगे तब पता चलेगा, ठीक है। इस वजह से पहले जो है जो बेसिक लेवल का था और पहले जो कराया गया उसको करिएगा, और दोस्तों के पास हमारा कोर्स को ज़रूर शेयर करें। Thank you.